हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो आप सभी लोगों को All The Best दोस्तों, जिनका भी कल कनिष्ठ सहायक 746 पदों का एग्जाम पेपर है, सभी को एग्जाम के लिए हार्दिक शुभकामनाएँ। आई होप आप लोगों ने, जिन्होंने भी अच्छी मेहनत की हुई है, सभी का सिलेक्शन हो जाए और इतने टाइम से जो आप इस परीक्षा के लिए निरंतर प्रयास कर रहे हैं अपनी सफलता के लिए, आप लोग सफल भी जरूर हों। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूं परीक्षा के संबंध में कि आपको परीक्षा में क्या-क्या लेके जाना है और आपको परीक्षा में क्या गलतियां नहीं करनी है, जो कि अक्सर बहुत सारे अभ्यर्थी करके आते हैं। कुछ अभ्यर्थी पहली बार पेपर देने जाते हैं तो उनके बहुत सारी गलतियां हो जाती हैं उनसे, क्योंकि ओएमआर भरने का आइडिया नहीं होता या फिर कुछ गड़बड़ें हो जाती हैं, कभी कुछ पॉइंट वो छोड़ के आ जाते हैं या कभी-कभी एग्जाम हॉल में कोई भी सामग्री लेके चले जाते हैं। तो इन सब चीज़ों के बारे में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो फिर से आप सभी लोगों को मैं एक बार All The Best कहना चाहूँगा। अगर आप लोगों ने मेहनत करी हुई है, अच्छी तरीके से पढ़ाई करी हुई है, तो आपका सिलेक्शन दोस्तों निश्चित ही होगा। 746 पद हैं, पदों की संख्या अच्छी खासी है। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपका कल दो शिफ्टों में एग्जाम पेपर होना है। पहली शिफ्ट का एग्जाम 10 से 12 बजे तक है और दूसरी शिफ्ट का एग्जाम 2 से 4 बजे तक है। तो आपका जिस भी शिफ्ट में एग्जाम है आप आसानी से देने जाइएगा। दोनों शिफ्ट का एग्जाम पेपर का जो लेवल रहेगा वो आपका लगभग लगभग दोस्तों सेम रहेगा। अगर किसी भी शिफ्ट में ऊपर नीचे रहता है तो वहां पर आपके नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस के तहत आपको मार्क्स गेनिंग या फिर मार्क्स का ड्रॉपमेंट भी हो सकता है। इसी के साथ साथ जो भी अभ्यर्थी जिनका एग्जाम पहली शिफ्ट में है या दूसरी शिफ्ट में है, तो आप लोगों के लिए दोस्तों एक गाइडलाइन है कि आपको परीक्षा शुरू होने से आधे घंटे पह-, पहले परीक्षा केंद्र में पहुंचना अनिवार्य है। जैसे कि 10 बजे से आपका एग्जाम पेपर है तो 9:30 बजे आपका एंट्री का लास्ट टाइम है। 9:30 बजे के बाद में आपको किसी भी प्रकार की कोई एंट्री नहीं दी जाएगी। तो आप लोग जिसका भी एग्जाम है कोशिश ये करें कि एग्जाम सेंटर में टाइम से पहुंच जाएं। अगर आप लेट पहुंचेंगे तो फिर आपको एग्जाम नहीं देना जाए, दिया जाएगा, जैसा कि पहले बहुत सारे एग्जाम में हो चुका है। तो समय पर पहुंच जाएं, आधे घंटे पहले पहुंच जाएं, एटलीस्ट 9:30 बजे से पहले आपको वहां पर पहुंचना है, क्योंकि 9:30 बजे गेट बंद हो जाएगा। जिनका सेकंड शिफ्ट में है उनको 1:30 बजे से पहले एग्जाम सेंटर में पहुंचना है, वरना आपको एंट्री नहीं दी जाएगी। इसी के साथ दूसरी चीज़ दोस्तों, आप लोग जब भी एग्जाम देने जा रहे हैं आपको अपने साथ में आपका एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड के साथ में आपको अपना आईडी प्रूफ, आईडी प्रूफ में आप आधार कार्ड भी रख सकते हैं या फिर वोटर आईडी कार्ड भी रख सकते हैं। अपनी दो फोटोज, दो फोटोज के साथ साथ में दोस्तों अगर आप चाहें तो मास्क, मास्क ले जाना बहुत कंपलसरी है। तो एडमिट कार्ड, आपका आधार कार्ड या फिर आईडी प्रूफ, कोई भी आईडी प्रूफ चलेगा, और मास्क, ये चीज़ें अनिवार्य हैं। ये तीनों चीज़ें आपको ले जानी अनिवार्य हैं, और दो फोटो। इसी के साथ में अगर आप लोग चाहें तो हैंड सैनिटाइजर लेके जा सकते हैं और एक पारदर्शी पानी की बोतल भी लेके जा सकते हैं अपना पीने के लिए। बाकी आपको कुछ भी चीज़ परीक्षा केंद्र में ले जाने की जरूरत नहीं है। पेन भी दोस्तों आपको आयोग के द्वारा अवेलेबल कराया जाएगा, तो आपको पेन ले जाने की भी जरूरत नहीं है, आयोग खुद ही आपको पेन प्रोवाइड करवा देगा। तो ये चीज़ें होगी एग्जाम के बारे में। एडमिट कार्ड लेके जाना है, अपना आईडी प्रूफ लेके जाना है, दो फोटोज लेके जानी है और मास्क पहन के जाना बहुत अनिवार्य है। तो मास्क आप जरूर पहन के जाएं। सैनिटाइजर ले जाना चाहते हैं तो ले जा सकते हैं और पानी की बोतल भी ले जाना चाहें तो ले जा सकते हैं। बाकी आधे घंटे पहले आपको एग्जाम हॉल में पहुंचना है। और दोस्तों उसके बाद आपकी अगली प्रोसेस शुरू होती है, वहाँ पे आपका बायोमेट्रिक होगा जाके, तो आपको बायोमेट्रिक अच्छी तरीके से कराना है, किसी से कोई भी अभद्रता नहीं करनी है। और उसके अलावा आप कोई भी सामग्री अंदर परीक्षा हॉल में नहीं ले जा सकते हैं, भले ही आपका मोबाइल फ़ोन हो, आपका पर्स हो, कुछ भी चीज़ें आपको अलाउड नहीं रहेंगी पेपर सेंटर्स में ले जाने के लिए। तो सारी चीज़ें आपको बाहर पे रखनी पड़ेंगी। इसी के साथ साथ दूसरी चीज़ है, एग्जाम हॉल में जब आपको ओएमआर सीट मिलती है उसके बाद, तो ओएमआर सीट भरने में बहुत सारे अभ्यर्थी गलतियां करते हैं और बहुत बार गलतियां करते हैं। कुछ लोग तो अपना नाम ही गलत भर देते हैं, नाम सही भरेंगे तो रोल नंबर गलत भर देंगे, रोल नंबर बच गया तो कोई कोई तो एग्जाम सेट ही नहीं डालता कि उसका पेपर सेट क्या है, आंसर की सेट क्या है और शिफ्ट कौन सी है। तो सारी चीज़ें आपको भरनी है। ओएमआर भरते समय ही आपको अपने आँख, कान, नाक, मुंह सब कुछ खोल के देखना है ध्यान से कि कोई गलती ना हो जाए। अगर कोई गलती हो जाती है तो आप लोग व्हाइटनर का यूज़ नहीं कर सकते हैं, ना ही उस ओएमआर को खुरच सकते हैं, क्योंकि आयोग ने स्पष्टीकरण दिया है, साफ बोला है कि अगर आपकी ओएमआर सीट में कोई भी गड़बड़ पाई जाती है, आपने व्हाइटनर लगा रखा है या आपने ओएमआर को स्क्रैच किया है, तो आपका ओएमआर सीट चेक नहीं होगी। तो बिल्कुल जब भी आप ओएमआर सीट भर रहे हैं, नाम सही लिखना है, रोल नंबर सही लिखना है, शिफ्ट जरूर लिखनी है, साइन जरूर करना है, जो भी चीज़ें उसमें दी गई हैं वो जरूर करना है। अभी आप लोगों ने हाल ही में देखा होगा कि एक कोई अभ्यर्थी थे, उनका सहायक लेखाकार में चयन भी हो जाता, उनके 76 नंबर आ रहे थे, कट ऑफ 73 गई थी, लेकिन वो एग्जाम हॉल में अपना पेपर कोड लिख के आना भूल गए या उसको गोला करके आना भूल गए, तो उनकी मार्किंग नहीं हुई, उनके जीरो नंबर आए। तो आपको इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि जो भी आप गोले भर रहे हैं बिल्कुल सही भरें। ओएमआर सीट में रोल नंबर, नाम, अपना जो भी चीज़ें उसमें भरने को रहती हैं, शिफ्ट हो गया, आपके आंसर की सेट हो गया, आपके सिग्नेचर हो गया, आपका थंब हो गया, सभी चीज़ें आपको एक्यूरेटली लगानी है। और साथ में उसके साथ में आपको दो एक्स्ट्रा कॉपीज मिलती हैं, उसके पीछे एक कॉपी होती है दोस्तों जो आयोग में जमा होती है और उसके पीछे जो लास्ट वाली कॉपी होती है ओएमआर की कार्बन कॉपी, वो आप लोग अपने साथ में घर ला सकते हैं। तो आप लास्ट में जब पेपर होने के बाद में उसे फाड़ेंगे तो उसे भी आप लोगों को बहुत सही तरीके से फाड़ना है। बहुत सारे अभ्यर्थी क्या करते हैं, जल्दीबाजी में ओएमआर वो लास्ट वाले पे दो ओएमआर सीट फाड़ने की कोशिश करते हैं तो उनकी मेन ओएमआर फट जाती है। तो ये गलतियां आपको नहीं करनी है, सभी चीज़ें सही तरीके से भरनी है। उसके बाद जब भी आपको पेपर मिलता है, पेपर मिलने के बाद में आप लोग पेपर करते समय एक चीज़ का विशेष ध्यान ये दें कि जो भी आप प्रश्न है, जैसे आप पहले प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं, आप चौबीसवें प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं, आप पचासवें प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं, आप सौवें प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं, तो हमेशा जब भी आप गोला करें ओएमआर सीट में तो उसके आगे प्रश्न संख्या जरूर देख लें। बहुत सारे अभ्यर्थी जल्दीबाजी में क्या करते हैं कि उन्हें पच्चीसवें प्रश्न का आंसर देना होगा तो वो छब्बीसवें में गोला कर देते हैं, जिस कारण वो छब्बीसवां प्रश्न तो उनका गलत हो ही हो गया, साथ में वन बाई फोर अलग से जाएगा, ठीक है। और इस पेपर में आपकी निगेटिव मार्किंग भी है, इसलिए आप लोग अच्छे अटेम्प्ट्स करें। निगेटिव मार्किंग आपकी होगी, वन बाई फोर आपकी निगेटिव मार्किंग होगी। अगर आप एक प्रश्न गलत करते हैं तो एक नंबर तो आपका कटेगा ही कटेगा, उसके साथ में जो वन बाई फोर यानी कि zero point two five number आपका दूसरे क्वेश्चन का भी कटेगा। ये कुछ बेसिक सी चीजें हैं, तो एमआर सीट अच्छी तरीके से भरनी है। बाकी दोस्तों पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है, पेपर अटेम्प्ट करने से पहले सबसे पहले बार में आप वो प्रश्न करें जो आपको आते हैं और बिल्कुल सही सही आते हैं। दोस्तों जो प्रश्न आपको आते हैं उन प्रश्नों में आपको बिल्कुल गलती नहीं करनी है और प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। कभी-कभी प्रश्न में क्या लैंग्वेज कुछ घुमा के दी हुई जाती है या फिर प्रश्न आपने पढ़ा नहीं होगा लेकिन आपको उसका कॉन्सेप्ट आता होगा तो आप उस प्रश्न को आसानी से कर सकते हैं। तो प्रश्नों को आपको ध्यान से पढ़ना है कि प्रश्न पूछना क्या जा रहा है। जैसे किसी प्रश्न में पूछ लिया जाता है कि ये नहीं है और आप लोग है के हिसाब से आंसर देके आ जाते हैं। कभी पूछा जाता है कि ये चीज है, आप नहीं के आधार पर प्रश्न दे, उत्तर देके आ जाते हैं, तो है या नहीं है, ये प्रश्न आपको ध्यान से पढ़ने हैं और प्रश्न की लैंग्वेज पढ़नी है। अगर आपको किसी भी प्रश्न में एक या एक से अधिक उत्तर सही लग रहे हैं तो आपको सबसे बेस्ट प्रायोरिटी उसको देनी है जो उसका ज़्यादा एक्यूरेट आंसर हो, ठीक है। अगर आपको दो ऑप्शन सही लग रहे हैं किसी भी क्वेश्चन में, बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं उनमें ऑल ऑफ द अबव का ऑप्शन नहीं होता है, तो उसमें आपको जो क्वेश्चन के ज़्यादा चांसेज हैं, जो ऑप्शन ज़्यादा सही हो सकता है, आपको उस ऑप्शन के साथ में जाना है। और दोस्तों एग्जाम पेपर में पहले अटैम्प्ट में जब भी आप पहले पूरा अटैम्प्ट कर रहे हैं, दो घंटे का समय आपके पास में बिल्कुल सफिशियंट टाइम है दोस्तों। चालीस नंबर की उत्तराखंड आनी है, बीस नंबर की हिंदी आनी है, दस नंबर का रीजनिंग और कंप्यूटर आना है, और तीस नंबर का आपका जीएस वाला section, history, polity, geography, economics, ये सब कुछ आना है, ठीक है, करंट अफेयर। तो ये चीज़ आपने अच्छी तरीके से तैयार की हुई होंगी। तो आपको एग्जाम हॉल में पहले अटेम्प्ट में वो क्वेश्चन करने हैं जो आपको बिल्कुल आते ही आते हैं। अगर पहले अटेम्प्ट में आप लोगों का स्कोर 75 प्लस जा रहा है या 80 प्लस जा रहा है तो दोस्तों आप उतना ही करके भी छोड़ सकते हैं, निगेटिव मार्किंग नहीं करेंगे तब भी चल जाएगा। वरना अगर आपका स्कोर आपको लग रहा है कि कम है या आप उतना अच्छा स्कोर नहीं कर पा रहे पेपर में, तो जिन भी क्वेश्चंस में आपको डाउट है, जैसे अगर आपको टू ऑप्शन में डाउट है दोस्तों, दो ऑप्शंस में डाउट है, तो आप उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट जरूर करें, वहां पे आपके क्वेश्चन सही होने की प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट बढ़ जाती है। तो जिन भी क्वेश्चन में आपको डाउट है वो क्वेश्चन आपको निश्चित ही करने चाहिए। और तीसरी चीज होती है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि तुक्के मार लेंगे, तो दोस्तों तुक्का मारना हमेशा फायदेमंद नहीं होता है, कभी-कभी बहुत नुकसानदायक हो जाता है। जब आप जीरो पॉइंट टू फाइव या ओएमआर में तो दोस्तों zero point zero zero one number से बाहर हो रहे हैं कैंडिडेट। फॉरेस्ट गार्ड में आप लोगों ने देखा होगा कि दो नंबर के बीच में हमारे पचास या साठ कैंडिडेट आ जा रहे हैं, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन है। वही चीज दोस्तों आपके यहाँ पे भी होगी। तो निगेटिव मार्किंग, अगर आपका पेपर अच्छा जा रहा है, अगर आपका पेपर सेवेंटी फाइव प्लस का जा रहा है, तो आपको निगेटिव मार्किंग नहीं करनी है। और दूसरी चीज दोस्तों, सबसे बड़ी चीज है जो अधिकतर लोग पूछते हैं कि यूके ट्रिपल एस सी के पैटर्न में सेफ स्कोर क्या है। देखिए दोस्तों, सेफ स्कोर का जो फॉर्मूला है वो डिपेंड करता है पेपर कैसा आया है, पेपर मॉडरेट आया, पेपर इजी आया, पेपर हार्ड आया। पेपर हार्ड आता है तो सेफ स्कोर कम हो जाता है, पेपर इजी आता है तो सेफ स्कोर बढ़ जाता है, और पेपर अगर मॉडरेट आता है तो सेफ स्कोर हमारा नॉर्मली, मैं यूके ट्रिपल एस सी के पैटर्न पे बात करूं तो अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं, जनरल मेल की मैं बात कर रहा हूं, तो आप लोगों के अगर सेवेंटी टू प्लस मार्क्स आते हैं तो आपका वो सेफ स्कोर है मॉडरेट टू हार्ड एग्जाम में, क्योंकि सात सौ छियालीस पद हैं आपके फाइनल सिलेक्शन के लिए। दोस्तों मैं आपको बोल रहा हूँ, ये आपको 72 प्लस स्कोर, अगर आप जनरल है तो 72 प्लस का आप टारगेट बनाते हुए चले। अगर आप ओबीसी, एससी, एसटी, फीमेल्स हैं तो आप एक नंबर दो नंबर ऐसे कम करके चल सकते हैं, लेकिन 72 मार्क्स आपको जरूर लाने हैं। अब बहुत सारी चीजें होती है दोस्तों, कुछ कैंडिडेट 80 क्वेश्चंस करके आते हैं श्योरिटी से, 80 में से उनके 10 क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं तो 70 हो गए, 10 में से 2.5 अलग कट जाता है, फिर वो 68.5 में पहुंच जाते हैं। ऐसे किसी के ज़्यादा क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। तो आपको इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है कि आप जितना भी क्वेश्चंस करके आए हैं वो सेफ स्कोर के अकॉर्डिंग करके आए हैं। ऐसा नहीं है कि आप एग्जाम में 70 क्वेश्चन करके आ रहे हैं तो आपके 70 ही 70 क्वेश्चन सही हो जाएंगे, क्योंकि दोस्तों बहुत बार एग्जाम में ये होता है कि एग्जामिनर की बुक का पैटर्न कभी-कभी अलग होता है, आपकी बुक का पैटर्न कभी अलग-अलग होता है, तो आपको स्कोर ऐसा करके आना है जो कि एक सेफ स्कोर रहे। और सेफ स्कोर मेरे अकॉर्डिंगली 72 से ज़्यादा अगर आप स्कोर कर रहे हैं, पेपर का लेवल अगर मॉडरेट टू हार्ड आता है तो वो ही आपका एक सेफ स्कोर रहेगा। अगर पेपर का लेवल दोस्तों इजी आता है, आपको लग रहा है कि सरल पेपर है, परीक्षा वाणी लूसेंट इनसे पेपर बन गया है, तो फिर वहां पे 75 प्लस की आप उम्मीद लगा के चल सकते हैं, उनमें आपका निश्चित ही सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये एक एक्यूरेट मैं डायरेक्टली दोस्तों गारंटी तो नहीं दे सकता हूँ, लेकिन जो प्रीवियसली मेरिट गई हुई है उसके आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ कि आप इतना स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। तो 72 प्लस का आपको टारगेट बनाना है मिनिमम। मैक्सिमम दोस्तों आप जितना अच्छा टारगेट बनाएंगे, मैक्सिमम आप जितने मार्क्स ला सकते हो उतनी अच्छी आपको रैंक मिलेगी। आपको पता है इसमें बहुत सारी पोस्ट कोड है, बहुत सारी पोस्ट कोड में टाइपिंग है, बहुत सारी पोस्ट कोड में टाइपिंग नहीं है, किसी में 2000 का ग्रेड पे है, किसी में 2400 का भी इसमें ग्रेड पे आपको मिलने वाला है। तो अगर आपके अच्छे नंबर आएंगे, आप टॉपर बनेंगे, आप अगर टॉप फिफ्टी में आपकी रैंक आती है तो आपको अच्छा ग्रेड पे मिलेगा, अच्छी लेवल मिलेगा और हो सकता है कि आपको टाइपिंग देने की जरूरत भी ना पड़े, ठीक है। तो अगर आप अच्छा स्कोर करते हैं तो अच्छा रहेगा, लेकिन निश्चित ही जो सेफ स्कोर की बात करूं तो जनरल वालों के लिए 72 प्लस आपका सेफ स्कोर रहेगा। बाकी एग्जाम पैटर्न के आधार पर आप उसे एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन प्रीवियसली एग्जाम्स के हिसाब से 70 से 72 अगर आप प्लस कर रहे हैं तो अच्छा स्कोर है, ठीक है। बाकी निगेटिव मार्किंग का दोस्तों ध्यान रखें, क्योंकि निगेटिव मार्किंग में बहुत बार गलतियां भी हो जाती हैं। हाँ, अगर आपको लग रहा है कि आपका पेपर उतना अच्छा नहीं जा पा रहा है या आपको लग रहा है कि आपके नंबर साठ से कम आएंगे, तो आप, मुझे लगता है कि आपको फिर सौ के सौ क्वेश्चन करके आने चाहिए, क्योंकि उसमें फिर कभी-कभी प्रोबेबिलिटी हो जाती है कि तुक्के भिड़ जाएं। बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे होते हैं, मैंने खुद देखे हुए उनके तुक्के भिड़ जाते हैं, लेकिन बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जो अच्छी खासी तैयारी करके जाते हैं, लेकिन point zero zero one, zero two five ऐसे करके वो जीरो सेवन फाइव से वो बाहर हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपसे इसलिए कह रहा हूँ निगेटिव आपको ज़्यादा नहीं करना है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन है और नॉर्मलाइजेशन में एक या दो नंबर में ही पचास से साठ ही बंदे आ जाते हैं, वरना और कंडीशन में क्या होता है कि zero point two five, zero point five zero, zero point seven five ऐसे करके निगेटिव होती थी, लेकिन यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत ज़्यादा उसका प्रभाव पड़ सकता है। बाकी नॉर्मलाइजेशन दोस्तों आपका होगा, ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा कि कौन सी शिफ्ट का पेपर हार्ड आएगा, कौन सी शिफ्ट का पेपर ईजी आएगा। दोनों शिफ्ट का जो पेपर होगा वो आपका मॉडरेट रहेगा। दोनों शिफ्ट में जो क्वेश्चंस आएंगे वो सेम पैटर्न से आएंगे। हो सकता है कि किसी शिफ्ट में एक दो नंबर का फायदा मिल जाए या एक दो नंबर की कमी आ जाए, उससे ज़्यादा कोई भी दोस्तों फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो आप सभी लोगों को All The Best दोस्तों मैं कहना चाहूँगा जिनका भी एग्जाम है। बाकी ऑप्शंस जब भी आप गोले भरते हैं तो सही तरीके से भरें, पेपर को दोस्तों अच्छे तरीके से अटेम्प्ट करें और पूरा पेपर पढ़ें, अच्छे से पढ़ें, चीज़ों को सोचने की कोशिश करें। और अगर आपको किसी भी प्रश्न में कोई प्रश्न बिल्कुल नहीं आता तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो उसके चार ऑप्शंस दिए हैं, अगर आपको ऑप्शंस में से कुछ कुछ चीज़ें भी आती हैं तो वहां पर आप लोग ऑप्शन एलिमिनेटिंग मेथड का यूज करके कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको ऑप्शन में दो चीज़ें अगर आपको आती हैं, आपको आपने वो चीज़ें अच्छी तरीके से पढ़ी हुई हैं, आपको लग रहा है कि यार इन दो चीज़ों में तो ये हो ही नहीं सकता है, तो आप फिर अदर दो ऑप्शन के साथ में जा सकते हैं और पेपर ध्यान से कर सकते हैं। बाकी कभी कभी पेपर में यह भी हो जाता है कि एक ही प्रश्न दो बार रिपीट होता है, पहले वो किसी और सेंस में पूछा जाता है, बाद में वो किसी और सेंस में पूछा जाता है, तो आप लोगों को उस चीज़ का भी एक विशेष ध्यान देना है। तो आप सभी लोगों को दोस्तों फिर से All The Best कहना चाहूँगा। बाकी आप लोग जाइए, अच्छे से पेपर दीजिए दोस्तों, शुभकामनाएं हमारी आपके साथ में। आप लोगों ने अच्छी तैयारी करी होगी तो आपका सिलेक्शन निश्चित ही हो जाएगा। So thank you friends, thanks for watching वीडियो। और यार पेपर देते समय इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखें, अपने साथ में एडमिट कार्ड, आधार कार्ड, आपका दो फोटो और साथ में मास्क लेकर जरूर जाएं एग्जाम हॉल में। बाकी आप कुछ नहीं भी लेकर जाएंगे तो भी चल जाएगा। बाकी एग्जाम के बाद में जरूर बताइएगा कि आप लोगों का एग्जाम कैसा गया है। और साथ में अगर आपने उत्तराखंड की वीडियो अभी तक नहीं देखी है दोस्तों तो फिर भी कहूँगा कि एक मैराथन क्लास वाली वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाली हुई है, आप उस वीडियो को देख लीजिए, उससे आपको निश्चित ही कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। और एक चीज़ और विशेष रिक्वेस्ट है दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कि पेपरों में बहुत बार अनियमितताएं देखी जाती हैं, तो अगर आपको लग रहा है कि आपके आसपास कोई ऐसी अनियमितता हो रही है या आपके आसपास में कोई अभ्यर्थी ऐसा बैठा हुआ है जो ब्लूटूथ का प्रयोग कर रहा है या जो किसी और सोर्स के माध्यम से नकल कर रहा है या किसको एग्जामिनर्स के द्वारा जिसको नकल करवाई जा रही हो, तो फिर आपको उस कंडीशन में कंप्लेन करनी है, उसके विरुद्ध आवाज़ उठानी है, क्योंकि अगर एक या दो अभ्यर्थी भी ऐसे होते हैं तो उससे आपके भविष्य पर भी प्रभाव पड़ सकता है। तो अगर आपके आसपास कोई भी ऐसी अनियमितता होती हुई नजर आपको आती है कि कोई भी टीचर पर्सनली किसी स्टूडेंट को सपोर्ट कर रहा है या कोई भी टीचर किसी स्टूडेंट के पास में बार बार जा रहा है, उसे कुछ बताने की कोशिश कर रहा है, उसके साथ कुछ अलग व्यवहार रख रहा है, आप आपके साथ जैसा नहीं रख रहा उसके साथ रख रहा है, या फिर कुछ अभ्यर्थी जो ब्लूटूथ डिवाइसेस का प्रयोग करते हैं, अगर आपको लगता है कि कोई अभ्यर्थी अपने मन ही मन में कुछ बोलने की कोशिश कर रहा है या आसपास में उसके रिएक्शंस कुछ ऐसे हैं कि ये कुछ गलत कर रहा है, तो वहाँ पे आप निश्चित ही कंप्लेन करिएगा, आपकी समस्या का समाधान जरूर हो जाएगा। बाकी जो भी आपके कमेंट्स होंगे दोस्तों वो आप लोग बता दीजिएगा। और सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। परीक्षा केंद्र में समय से पहुंचने की आप कोशिश करें, निगेटिव मार्किंग आपकी होने वाली है, नॉर्मलाइजेशन आपका होगा। सेफ स्कोर जनरल वालों के लिए 70 या 72 के आसपास में है और उससे कम स्कोर अगर आपका रहता है तो आप वहाँ पे भी एडजस्ट कर सकते हैं, एक दो नंबर में दोस्तों चल जाता है ऊपर नीचे, बाकी नॉर्मलाइजेशन के बाद में आपका चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है। हाँ, 72 से कम में भी दोस्तों सिलेक्शन हो सकता है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि 70 70 लाने ही लाने, लेकिन एक सेफ स्कोर जो होता है, जो प्रीवियसली मेरिट के हिसाब से मैं बता रहा हूँ आपको, तो वो आपका 70 है, आप उसके हिसाब से उतनी चीज़ें अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you, thanks for watching video, see you next time, all the best आप सभी लोगों को एग्जाम के लिए, धन्यवाद।